सर्दियों में जब लगे वार्डरोब को अपडेट है करना, तब बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्सप्लोर है करना। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
बात करें यहाँ से अगर आप सोयाबीन की, तो सोयाबीन का जनवरी वाला देख रहे हैं चौंसठ सौ बीस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, चौंसठ सौ साठ का हाई लगा चुका है, लगभग आधे फीसदी से ज़्यादा की करेक्शन है। देख रहे हैं कि सोयाबीन का जनवरी वायदा आज तिरसठ सौ के ऊपर ही सस्टेन है। सुबह को देख रहे थे कि आज चौंसठ सौ के ऊपर ही सस्टेन है, चौंसठ सौ पर सुबह ही ट्रेड करता नजर आ रहा था और अभी भी देख रहे हैं चौंसठ सौ के ऊपर ही ट्रेड करता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि सोयाबीन में अभी एक रेंज देखने को मिल रही है जानकारों के अनुसार, जो नीचे में 5900 से लेकर ऊपर में पैंसठ सौ तक रहेगी। अभी हाल फिलहाल में थोड़ा स्टार्टिंग में सोयाबीन की कीमतों में ऐसा रुझान रह सकता है वायदा बाजार के अंदर, क्योंकि हमने वायदा बाजार में काफ़ी कम्युनिटीज़ पर बैन भी लगता हुआ देखा है, जिसकी वजह से सोयाबीन की कीमतों पर असर पड़ता नजर आया है। लेकिन ये सिर्फ वायदा बाजार की बात है। अगर बात करें अगर हाजिर बाजार की, तो हाजिर बाजार में वायदा बाजार से ज़्यादा कीमतें देखने को मिली हैं। पैंसठ सौ से लेकर सड़सठ सौ तक हाजिर बाजार में इस समय सोयाबीन की कीमतें देखने को मिल रही हैं। पहले के मुकाबले थोड़ी बढ़त है, लेकिन जो किसानों को उम्मीद थी कि दस हज़ार बारह हज़ार तक सोयाबीन जाएगी, वो कीमत देखने को अभी भी नहीं मिली है। आपको बता दें कि विदेशों के अंदर आ, जैसे साउथ अमेरिका हो गया, साउथ अमेरिका में आपका ये ब्राज़ील हुआ, अर्जेंटीना हुआ। ब्राज़ील और अर्जेंटीना में सोयाबीन की जो फसलें हैं वो गर्म मौसम के चलते, यानी कि वहाँ पे जो सूखा पड़ रहा है उसके चलते ख़राब हो सकती हैं, जिसकी वजह से ब्राज़ील और अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन पहले के मुकाबले, यानी पिछले साल के उत्पादन का जो अनुमान लगाया गया था उसके मुकाबले कम रह सकता है। और ब्राज़ील और अर्जेंटीना का अगर सोयाबीन का उत्पादन कम रहता है तो ये वैश्विक सोयाबीन की कीमतों पर असर डाल सकता है। अब ऐसा इसलिए क्योंकि ब्राज़ील और अर्जेंटीना सोयाबीन के मुख्य उत्पादक देशों और निर्यातक देशों में से एक हैं। अगर वहाँ पर सोयाबीन की उत्पादन में कमी देखने को मिलती है, सोयाबीन के उत्पादन में, तो वैश्विक सोयाबीन के उत्पादन में कमी देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से सोयाबीन का जो बाज़ार है वो उठता हुआ नज़र आ सकता है। आपको बता दें कि सोयाबीन में तेज़ी के चलते विदेशों में सोया खली की भी कीमतों में तेज़ी देखने को मिली है। विदेशों में सोया खली की डिमांड बढ़ी है, कीमतें भी बढ़ी हैं। आपको बता दूं कि आ, ये जो भारतीय सोया खली है, भारतीय सोया खली की थोड़ी एक्सपोर्ट में कमी देखने को मिली है, क्योंकि कीमतें ज़्यादा हैं। विदेशों, विदेशी सोया खली के मुकाबले भारतीय सोया खली की जो कीमतें हैं वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिली है, जिसकी वजह से जो विदेशी विदेश हैं वो भारतीय सोया खली को ऊंची कीमतों पर खरीदने से बच रहे हैं, लेकिन डिमांड ठीक ही देखने को मिल रही आ, डिमांड है, लेकिन ऊंची कीमतों रहने की वजह से सोया खली का एक्सपोर्ट थोड़ा डाउन हुआ है और विदेशों में भी सोया खली की कीमतों में तेज़ी बनी हुई है। आप बता दें कि एक्सपर्ट्स का भी यही मानना है कि आगे जाके सोयाबीन की कीमतों में तेज़ी देखने को मिल सकती है और जो किसान है, किसानों को भी यही उम्मीद है कि आगे जाके सोयाबीन की कीमतों में उन्हें तेज़ी देखने को मिल सकती है और इसी वजह से किसानों ने अब सोयाबीन को फिर से स्टॉक करना यानी होल्ड करके चलना, रोक कर चलना शुरू कर दिया है, क्योंकि किसानों को भी पता है कि विदेशों में सोयाबीन की कीमतों में लगातार तेज़ी बनी हुई है और जो भारत है वो खाद्य तेलों में आत्मनिर्भर नहीं बना है, जिसकी वजह से भारत को काफ़ी बड़े पैमाने पर अपनी ज़रूरत से ज़्यादा का खाद्य तेल विदेशों से आयात करना पड़ता है। तो अगर विदेशों में थोड़ी भी घटबढ़ होती है तेल तिलहन की कीमतों में, उसका असर भारतीय तेल तिलहन बाजार पर ज़रूर पड़ता नज़र आता है। और यही वजह है कि सरकार की लाख कोशिशों के बावजूद भी, सरकार द्वारा उठाए गए कई कदम के बावजूद भी, जैसे कि ड्यूटी फ्री कर देना, आयात शुल्क कम कर देना, उसके बावजूद भी अगर विदेशों में कीमतें तेज होती हैं तो उसका असर भी तब भी भारत में तेल तिलहन के बाजार पर पड़ता नजर आता है। और यही वजह है कि हम सोयाबीन को आगे जाके तेज होता हुआ ज़रूर देखेंगे। हमारे जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा, उनके मुताबिक साल 2022 में सोयाबीन की जो कीमतें हैं वो थोड़ी नरमी वाली रह सकती हैं स्टार्टिंग डेज में अगर बात की जाए, लेकिन छः महीने के अगर छः महीने का आउटलुक लिया जाए साल 2022 में, तो अमित सजेजा के मुताबिक सोयाबीन छः महीने के अंदर 8000 और पूरे साल का आउटलुक लिया जाए साल 2022 का, तो साल 2022 में पूरे एक साल के अंदर सोयाबीन अमित सजेजा के मुताबिक 10,000 तक के लेवल्स दिखा सकती है। तो सोयाबीन की कीमतों में ओवरऑल अमित सजेजा के मुताबिक तेजी का ही रुझान देखने को मिलेगा, क्योंकि विदेशों में तेजी बनेगी, उसका असर हम सोयाबीन की कीमतों पर हाजिर पर भी पड़ता हुआ देख सकते हैं और वायदा बाजार पर भी। अगर आगे कमोडिटीज़ बैन नहीं होती हैं तो वायदा में भी और तेज़ी देखने को ज़रूर मिलेगी।
फिर से आ गया है कोरोना, घर पर रहने में ही है सबकी भलाई। अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना। बिग ब्लिस लेकर आएगा 10 मिनट में आपके घर पर दवाई। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।